इस विडियो में हम बात करेंगे 2015 की फिल्म लोलो के बारे में जो कहानी है एक 40 साल की औरत की जो कुछ वक्त के लिए छुट्टियों के लिए बाहर गई और वहाँ उसे जौन नाम के आदमी से प्यार हुआ पर उन दोनों के रिष्टे के बीच उस औरत का बेटा लोलो आ गय है पर अब वो अपने लिए एक साथी ढूनना चाहती है क्योंकि पिछले कई सालों में उसे कोई भी ढंका आदमी नहीं मिला और एक मर्द ढूनने के लिए आरियाना ने उसकी मदद करना शुरू किया वो उसे लेकर शहर से दूर अपनी बेहन के पास गई जहाँ उससे मिलने से साफ साफ इंकार कर दिया और वाइलिट का मजाक उडाते हुए आरियाना कहने लगी कि उसे एक बिल्ली अडॉप्ट कर लेनी चाहिए क्योंकि और किसी के साथ वो शायद रह ही नहीं पाएगी उसने वाइलिट को छुट्टियों का फायदा उठाने के लिए कहा और उसे मजे करने की सला दी वाइलिट को नए कपड़े दिला कर आरियाना और उसकी बहन उसे जौन के घर ले गए जहां उसने एक पार्टी रखी थी पर जब उन्होंने जौन के कपड़े देखे तो उन्हें वो फिर से बदसूरत लगने लगा वाइलिट ने ठान लि रते हुए जॉन ने बताया कि उसकी बेटी सबीन लंडन में पढ़ रही है। और वाइल्ट ने बताया कि उसका एक प्यारा सा छोटा बेटा है जिसका नाम ऐलोवा है। जॉन के दोस्ट जिराड का मानना था कि वाइलेट जॉन को पसंद करती है। और अब अपने आस-पास की खुबसूरती के मज़े उठा कर उसका जॉन को अलविदा कहने का वक्त आ गया। वाइलिट को समझ भी नहीं आया कि कब वो जॉन से प्यार करने लगी। और उन दोनों का रिष्टा देख कर आरियाना हैरान हो गई। वो दोनों उस पूरे हफ़ते की बात करने लगे जो वाइलिट ने जॉन के साथ बिताया और उनकी बातों ने पास बैठी एक औरत को अनकमफरटिबल कर दिया। कुछ दिन गुजरे और जॉन और वाइलिट अपने काम में बिजी होने लगे। जॉन कुछ दिनों में पैरिस आने वाला था और वाइलिट उस दिन का बेसबरी से इंतिजार करने लगी। जैसे ही जॉन पैरिस आया वाइलिट उसे अपने घर ले गई। जहां उसकी मुलाकात एलोआ से हो गई। जॉन उसे देखकर हैरान हो गया क्योंकि वाइलिट ने कहा था कि उसका एक प्यारा सा बेटा है जिसे वो लोलो बुलाती है और उसे लगा कि वो बेटा एक छोटा बच्चा होगा। पूरी रात वाइलिट के साथ रहने के बाद अगली सुबह जॉन को लोलो का सामना करना पड़ा और उसकी घबराहट बढ़ने लगी। उस घर से निकलने के बाद जॉन अपनी नई जिन्दगी के शुरवात में लग गया और वाइलिट ये जानने की कोशिश करने लगी कि लोलो को जॉन पसंद आया या नहीं। लोलो को जॉन बिलकुल पसंद नहीं आया था और उसका कहना था कि वो किसी कार्टून कैरेक्टर जैसा लगता है। अपनी पूरी जिन्दगी एक गाउ में बिताने के बाद आज जॉन के लिए शेहर की जिन्दगी मुश्किल साबित हो रही है। और पहली बार वो ऐसे माहौल में जी रहा था जहां लोगों के लिए सास लेने तक की जगय नहीं। वाइलिट के लिए यही जिन्दगी बिलकुल अलग थी और वो लोलो के साथ अलग-अलग लोगों से मिल रही थी। जॉन वाइलिट से मिलना चाहता था पर लोलो की वज़े से वाइलिट उसके पास जा नहीं पाई। और वाइलिट का इंतजार करते करते जॉन सो गया। जॉन से कोई जवाब ना मिलने की वज़े से वाइलिट को लगने लगा कि जॉन उसे छोड़ देगा। और यही सोच कर वो बेचैन हो गई। यह सब कुछ देखकर लोलो मुस्कुरा रहा था क्योंकि वो चाहता था कि वाइलिट जॉन को छोड़ दे। पर सही वक्त पर जॉन और वाइलिट की बात हो गई। और वाइलिट ने उसी रात उसे अपने घर बुला लिया। दिन भर अपना काम करने के बाद वो दोनों रात का इंतिजार करने लगे। पर लोलो अब भी उनके रिष्टे को तोड़ने के तरीके ढून रहा था। जैसे ही जॉन उसके घर आया, लोलो उसके साथ ऐसे बरताव करने लगा जैसे कि जॉन एक बच्चा हो। धीरे धीरे चीजे और आकवर्ड होने लगी और फिर लोलो जॉन के काम के बारे में हर एक छोटी से छोटी चीज पूछने लगा और उन बातों को सुनकर वाइलिट ठकने लगी। पूरे एक घंटे तक सवाल पूछने के बाद लोलो ने वहाँ से जाने का फैसला किया और अपने दोस्त के बास जाकर वो जॉन की बुराई करने लगा। उसका मानना था कि जॉन वाइलिट के साथ एक हफते से ज्यादा टिक नहीं पाएगा पर दस दिन गुजर गये फिर भी वो जॉन से अपना पीछा नहीं चुड़ा पाया। जॉन और वाइलिट का रिष्टा और मजबूत हो गया और परेशान होकर लोलो ने एक प्लान बनाया। वो जॉन को वाइलिट से मिलने के लिए तयार करने के बाहाने उसके घर पहुच गया और मौका मिलते ही उसके सारे कपड़ों में उसने खुजली वाला पाउडर डाल दिया। इस बात से अंजान वो खुशी-खुशी वाइलिट के पास गया और जब तक उसे एहसास हुआ कि उसके साथ क्या हो रहा है तब तक देर हो चुकी थे। जान के टेस्स लेने होंगे जबकि उसे कोई बीमारी है ही नहीं और ये जानकर जान को अजीब लगने लगा जब उसने वाइलिट के सामने अपनी नाराजगी जताई तो अपनी गलती मानकर वाइलिट ने माफी मांग ली और सारी गलत फेहमी दूर हो गई। उसने जान की शराब में ड्रग्स मिला दिये जिसकी वज़य से जान अजीबो गरीब हरकते करने लगा। उसने वहां मौझूद चीफ गेस्ट को परिशान करना शुरू कर दिया और वाइलिट को उसे वहां से बाहर ले जाना पड़ा। उस रात वाइलिट को एहसास हुआ कि शायद वो अब किसी रिष्टे को निभा नहीं पाएगी। यही बात उसने आरियाना से भी कही पर आरियाना का ध्यान उसकी बातों पर था ही नहीं। सुबह होते ही जान के सामने लोलो आ गया और उसे अपनी पेंटिंग में मदद करने के लिए कहने लगा। उस वक्त वाइलिट ये नहीं जानती थी कि जॉन उसी घर में मौजूद है और जॉन ने उसे ये कहते सुन लिया कि उसकी वज़े से अब वाइलिट को नया शो नहीं मिल पाएगा। उसने जॉन को एक गवार भी कह दिया और लोलो ये सब कुछ सुन कर खुश हो गया। इस सब की व जॉन और वाइलिट का जगडा सुलज गया और एक रात वाइलिट ने जॉन से कह दिया कि वो उसके साथ रहना चाहती है। जॉन तो उसके घर में रहने के लिए मान गया पर अब वो ये सोच रही थी कि लोलो और जॉन दोनों एक घर में कैसे रहेंगे। आरियाना का कहना था कि उसे लोलो को घर से निकाल देना चाहिए क्योंकि अब वो खुद के लिए एक घर खरीद सकता है पर ऐसा करना वाइलिट के लिए आसान नहीं था लोलो ये जानकर खुश नहीं था कि वाइलिट और जॉन का जगड़ा सुलज गया है और वाइलेट को एहसास हुआ कि शायद लोलो को उसकी खुशी की परवा नहीं है जब यही बात वाइलेट ने कही तो लोलो को दूसरा घर ढूनने के लिए राजी होना पड़ा और वो अगले ही दिन जॉन के घर शिफ्ट होने के लिए तय लोलो ने अपने दोस्त के साथ जॉन का सामान शिफ्ट करने में उसकी मदद तो की पर इस बीच भी उसने जॉन को परेशान करना नहीं छोड़ा जॉन यह नहीं जानता था कि लोलो का दोस्त हैकिंग जानता है और जब दो दिनों के लिए वाइलेट दूसरे शहर गई जॉन को अंदाजा भी नहीं था अगली सुभह जब वाइलेट घर लोटी तो उसे यह लगा कि उन दोनों लड़कियों को जॉन घर लेकर आया था और गुस्से में वाइलेट ने जॉन को घर से निकालने का फैसला कर लिया जॉन कहता रहा कि वो उन लड़कियों को जानता इतना ही नहीं हैक करके उसके बनाए सॉफ्ट्वेर को वाइरस में बदल दिया गया और तब जॉन को समझ आ गया कि ये सब कुछ लोलो का किया धरा है घर लोट कर उसने लोलो के कमरे की चान बीन की और तब उसका शक यकीन में बदल गया उसने वाइलिट को सारे सबूत दिखाने की कोशिश की पर अचानक लोलो उसके सामने आ गया और उन दोनों की हाथा पाई शुरू हो गई उनकी लड़ाई इस हद तक बढ़ गई कि दुनिया को और खास कर वाइलिट को ये लगने लगा कि जॉन लोलो को जान से मारना चाहता है और उसी वक्त जॉन को गिरफतार कदली आ गया उस पर कई इलजाम लगाए गया और जॉन अब एक मशूर गुनेगार बन गया जिसे अब एक गद्दार और आतंकवादी समझा जा रहा था क्योंकि उसने वाइरस फैलाया था वाइलिट लोलो के बारे में सोचकर रोती रही पर जब उसने आरियाना को वो बाते बताई जो लोलो ने अपनी जूटी बीमारी के बारे में कही थी तो एक डॉक्टर होने की वज़य से आरियाना समझ गई कि दाल में कुछ खाला है अपनी बेगुनाही साबित करके जेल से आजाद होकर जॉन ने जल्द से जल्द अपने आफिस जाकर उस वाइरस को खत्म किया और उस पर लगाए सारे इलजाम हटा दिये गए इस बात को दो महीने बीद गए और आरियाना अपने ग्रीक बॉइफरेंट के साथ खुशी खुशी रहने लगी वाइलिट को अब तक लोलो की कर्तूत का सच पता नहीं था पर एक रात लोलो के एग्जिबिशन में आरियाना की बेटी ने उसे सब कुछ बता दिया पर फिर उसे सब कुछ साफ साफ समझाने लगा उसने बिना वक्ग गवाय जौन से बात की पर तब तक जौन फ्रांस छोड़ कर लंडन जा चुका था वाइलिट ने हमेशा के लिए लोलो को दूर करने का फैसला कर लिया और उसे बताया कि उसने लोलो की वो डायरी पढ़ ली है जिसमें उसकी कर्तूतों के सारे सबूत छिपए हैं जब वाइलिट ने कहा कि वो जौन के पास जा रही है तो लोलो ने अपना आपा खो दिया और तब वाइलिट को समझ आ गया कि लोलो दिमागी तोर से अब तक एक बच्चा है जो अपनी मा को कंट्रोल करना चाहता है इस बार वो लोलो की बातों में नहीं आई और हमेशा के लिए उसे छोड़ कर जौन के पास लंडन चली गई जोन ने बताया कि उसे एक बहतर नौकरी मिल गई है और अंत में वो दोनों खुशी-खुशी साथ रहने लगे और फिर जब वाइलिट का सामना जोन की बेटी सबीन से हुआ तब उसे समझ आया कि जोन ने लोलो की वज़े से क्या कुछ जेला है